लंबा कंटेंट नहीं देख पाते तो कोई बात नहीं, BeyOurBest Clips पे आप सब डिफरेंट पार्ट्स में बिंज वॉच कर पाओगे।
stoicism को आपको अपनी लाइफ में थोड़ा अप्लाई करना ही चाहिए। यार जिंदगी में जो चीज़ें हमारे साथ होती हैं उनको कभी आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, और इसीलिए अलग-अलग चीज़ों की वजह से हमारे जो अलग-अलग इमोशंस होते हैं वो हमारी लाइफ के रास्ते में आ जाते हैं। और मैं आपको सच-सच एक बात बताऊं तो जब आप लाइफ में दुखी होते हो तो इसलिए नहीं होता कि आपके साथ कुछ बुरा हुआ, आप जनरली इसलिए दुखी होते हो कि जो बुरा हुआ वो आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था। अब जैसे बारिश है, बारिश एक बहुत अच्छी चीज़ है, पौधों में पानी चला जाता है, गली के कुत्ते पानी पी लेते हैं जो पटल्स बनते हैं उनमें से, ऊपर से दिल्ली की गर्मी कम हो जाती है, और कभी-कभी तो मेरे को पर्सनली बारिश में छत पे जाके भीगने में भी मजा आता है। लेकिन सच्चाई ये है कि जब वो बारिश का बादल आपको पकड़ लेता है आपके ऑफिस के रास्ते में, आपके कॉलेज की इंपॉर्टेंट प्रेजेंटेशन के रास्ते में, आपके फॉर्मल क्लोथ्स में, तब वो कभी भी अच्छा एक्सपीरियंस नहीं होता। तो फिर हम तब रोना क्यों नहीं शुरू कर देते? वो इसलिए क्योंकि हमने ऑलरेडी ये बात समझी हुई है कि भाई बारिश तो कभी भी हो सकती है, यही जीवन है। एंड हाँ, मुझे पता है कि ये है फालतू की बीटी, लेकिन बारिश जाती है और फिर सन वापस निकल के भी आता है। तो stoicism यही कहता है मेरे भाई, जो बुरा हो सकता है वो होगा। तो अपने दिमाग में पिक्चर कर लो कि भाई सबसे बुरी चीज़ क्या हो सकती है, एंड इस बात से शांत रहो कि वो हो सकती है।
तो subscribe to be your best clips and be your best main channel.